Lucknow में आयोजित डिफेंस एक्सपो कई मायनों में महत्वपूर्ण रहा है। इसको लेकर हमारे संवाददाता आदित्य द्विवेदी ने औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना से खास बातचीत की। क्या कहना है औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना का, दिखा रहे हैं आपको।
उत्तर प्रदेश इस समय दो चीज़ों को लेकर चर्चाओं में है। पूरे देश में उत्तर प्रदेश की चर्चाएँ हो रही हैं। एक तो राम जन्मभूमि को लेकर के तीर्थ का गठन, तीर्थ ट्रस्ट का गठन कर दिया गया है और दूसरा यहाँ पर डिफेंस एक्सपो लगी हुई है। डिफेंस एक्सपो में बहुत सारी विदेशी कंपनियाँ भी आई, देश की भी कंपनियाँ आई, उनको यहाँ पर पूरा कॉरिडोर व्यवस्थित करके दिया जाएगा। साथ ही हजारों करोड़ के इन्वेस्टमेंट की भी बात हो रही है। लगभग बात पूरी हो चुकी है। हमारे साथ हैं औद्योगिक विकास मंत्री श्री सतीश महाना जी। महाना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है R9 News चैनल में। आपसे जानना चाहेंगे, ये जो एक्सपो लगा हुआ है इसको लेकर के लोगों के अंदर बहुत जिज्ञासाएं हैं, जानकारियां चाहते हैं और बड़ी संख्या में मैंने देखा लखनऊ में एक्सपो में जाने के लिए लोग दो दो तीन तीन किलोमीटर पैदल भी चल करके परिवार सहित बच्चे बुजुर्ग हर एज के पहुंच रहे हैं। तो इसको आयोजित करने के पीछे क्या प्रायोजन रहा है?
देखिए, अब इंटरनेशनल मार्केट हो गई है हर चीज़ की। विशेष रूप से जिस समय डिफेंस और एरोस्पेस इक्विपमेंट्स की हम बात करते हैं तो पूरी दुनिया में इस बात की होड़ लगी है कि कौन नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से, नए इनोवेशंस के हिसाब से नए प्रकार के जो हथियार बना सकते हैं, या हथियार के साथ साथ जो लोग नए प्रकार के एरोस्पेस से संबंधित बहुत सारी चीज़ें हैं, चाहे वो रडार हो, चाहे ऐसी बहुत सारे डिवाइसेस हैं जो दुश्मन से सतर्क रहने के लिए और दुश्मन के ऊपर वार करने के लिए आवश्यक होती है। अभी आज की डेट में हिंदुस्तान का ज़्यादातर जो डिफेंस से संबंधित जो है इम्पोर्ट होता है सामान। अब आदरणीय मोदी जी के व्यक्तित्व के कारण और पूरी दुनिया के अंतर्गत जो प्रोजेक्शन भारतवर्ष का हुआ है, अब दुनिया भारत को एक इमर्जिंग पावर के रूप में देख रही है और हम आज सबसे बढ़ती हुई इकोनॉमी है पूरी दुनिया की। मैं पिछले दिनों सितंबर में लंदन गया था, वहाँ पर भी डिफेंस एक्सपो में मैंने पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद प्रधान माननीय रक्षा मंत्री जी ने और माननीय प्रधानमंत्री जी ने निर्णय किया कि अब की बार का डिफेंस एक्सपो लखनऊ में हो।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको आर नाइन से बात करने के लिए। ये थी हमारी खास बातचीत औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना जी से। एक डिफेंस एक्सपो में लगभग पचास हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट होगा और तीन लाख के करीबन युवाओं को रोजगार मिलेगा, ये तय है। अगले दो सालों में ये रूप सामने भी आ जाएगा। आर नाइन से आदित्य द्विवेदी, लखनऊ।